Hey guys welcome to my channel glam with Prachi. आप सब कैसे हो? आई होप आप लोग बहुत अच्छे होंगे। अभी दोपहर के साढ़े ग्यारह बज रहे होंगे और मैंने अभी से अपना वीडियो स्टार्ट कर दिया है। मुझे लगा चलो अभी से मैं अपना वीडियो स्टार्ट कर देती हूँ। और वैसे भी कुछ जब करने जाओ और बिल्कुल फ्री हो जाते हो ना तो फिर मन करता है कि हाँ चलो ठीक है, कैमरा भी ऑन कर लेते हैं। तो अभी मैं फ्री हो गई थी तो मैंने सोचा चलो लगे हाथ कैमरा भी ऑन कर लेते हैं और चलते हैं, जो भी करते हैं वो सब कुछ आप लोग के साथ शेयर करते हैं। और अभी तो ठंडी का मौसम आ गया है ना तो सब कुछ बहुत अच्छा अच्छा लगता है, सच बताऊं। ये वाला जो मौसम होता है ना, ये मुझे बहुत अच्छा लगता है। इसमें ना ठंडी रहती ना गर्मी रहती, कुछ भी नहीं रहता है। जब ज़्यादा ठंडी पड़ने लगती तब भी दिक्कत करता है और जब बहुत गर्मी रहती है तब भी दिक्कत करता है, दोनों ही दिक्कत करता है सच बताऊं। लेकिन ये वाला जो नवंबर वाला टाइम होता है और फेब वाला टाइम होता है, ये सब में क्या होता है ना कि मौसम बहुत सही रहता है। हाँ <coughs> मेरा गला पता नहीं क्यों सूख रहा है, खांसी सी आ रही है मुझे। तो अभी ना ऐसे ही हो जा रहा है, थोड़ा सा ज़्यादा अगर ठंडा पानी हो जाता है तो गला अजीब सा होने लगता है, खांसी सी आने लगती है। अभी मैंने सारी चीज़ें पीछे सेट कर दिया है। अभी डाइनिंग टेबल अब थोड़ा साफ़ सुथरा लग रहा है और ये स्टैंड वगैरह अभी भी रखा हुआ है क्योंकि किचन में डेमा कितना ज़्यादा परेशान कर रहे हैं ना कि दिमाग पूरा ख़राब करके रखे हैं। मैं इधर चलती हूँ, पूजा इलायची कूट रही है क्योंकि हम लोग आज बना रहे हैं पेड़ा और पूजा मतलब पेड़ा बनाएगी और मैं बनाऊंगी रवा खोवे मेवे वाले लड्डू। तो खोवा रखा हुआ था ना, काफ़ी ज़्यादा ये लेकर के आ गए हैं तो उसको यूटिलाइज करना है। और वैसे भी कल रात में ना हमने फ्रिज को बंद कर दिया था और फिर चलाने की याद नहीं थी तो पूरी रात फ्रिज बंद थी, तो हमें लगा अभी जल्दी से जल्दी खोवा का बना लेते हैं, वरना फिर क्या होगा ना कि वो खोवा ख़राब भी हो सकता है। वैसे भी तीन चार दिन हो गया है तो अभी बना लेते हैं।
और अभी मैं आप लोगों को दिखाती हूँ कैसे मैं खोआ और रवा के लड्डू बनाती हूँ। तो सबसे पहले मैंने यहाँ पे ड्राई फ्रूट्स को चॉप्ड कर लिया है और अभी इनको अच्छे से फ्राई कर लूँगी। और फ्राई करने के बाद ना फिर इनको मैं निकाल करके थोड़ा सा मैंने इसमें घी और ऐड किया हुआ था और रवा भून लूँगी। तो रवा बिल्कुल स्लो फ्लेम में भूनूँगी ताकि वो बहुत ज़्यादा जैसे होता नहीं कभी कभी नीचे से लगने लगता है, ज़्यादा रेड रेड हो जाता है, तो वैसे मैं नहीं करूँगी। वैसे आप चाहो तो आपको अगर रेड रेड लड्डू पसंद है तो आप रवे को और रेड कर लें। और फिर मैंने रवा निकाल लिया है तो अभी मैं खोआ इसमें भून लूँगी। और खोआ भी बहुत अच्छे से भूनना है, कम से कम 10 से 15 मिनट तक, ताकि वो कच्चा कच्चा वाला फील ना आए। कुछ इस तरीके से सूखा सूखा खोआ हो जाता है ना तो समझ जाओ कि पक गया है। तो यहाँ पे सारा सामान मेरा इकट्ठा हो गया है, भूरा है, इलायची पाउडर है और रवा, खोआ, मेवा सब कुछ है। तो मैं इन सबको आपस में मिक्स कर दूँगी और अच्छे से मिलाने के बाद बस हम गोल गोल लड्डू बना लेंगे। तो बहुत ही ज़्यादा इजी रेसिपी है रवा और खोए वाले लड्डू की, कुछ भी अलग से इसमें करने की ज़रूरत नहीं है। वैसे तो चाशनी वाला भी बनता है, लेकिन मैं भूरा वाला बना रही हूँ, तो भूरा वाला तो और भी ज़्यादा ईजी है। सबको भून करके रख लो और मिक्स करके बस लड्डू बना लेना है। तो कुछ इस तरीके से लड्डू बन जाते हैं। अभी शाम का टाइम है और आज मैंने बनाया हुआ है मैगी, क्योंकि मेरा ना ये सूप वाली मैगी खाने का मन कर रहा था। अभी ठंडियाँ स्टार्ट हो गई ना, तो ठंडियों में मुझे ऐसी ना सूप वाली मैगी ही बहुत पसंद है। और सुबह मैंने ना आलू टमाटर निकाल लिया था, जब देखा तो मैगी नहीं थी, तो फिर ये दोपहर में बाहर गए हुए थे तो उधर से ले आए हैं, तो बस अभी वही बना रही हूँ। और मुझे पता है बहुत सारे लोगों को ना ऐसी सूप वाली मैगी पसंद होगी, और मुझे तो ना मैगी बहुत थोड़ी सी बस इसका जो सूप होता है ना वो पीने में अच्छा लगता है। मैगी हमारी बन के रेडी हो गई है, तो अभी खाते हैं। और आज ना सुबह से ही मेरा मन कर रहा था ऐसे सूप वाली मैगी खाने का, तो मैगी मैंने ना नाम मात्र ली है। इसमें है टमाटर, आलू और सूप सबसे ज़्यादा यही मुझे पसंद है। ठंडियों के टाइम पे तो और ज़्यादा मुझे सूखी वाली मैगी उतनी नहीं पसंद है, सूप वाली ही अच्छी लगती है। लेकिन ठंडियों में तो ज़्यादातर टाइम मैं सूप वाली ही बनाती हूँ। इनको सूखी वाली पसंद है, मुझे सूप वाली पसंद है, तो दोनों ही मिक्स करके बनाना पड़ता है, कभी सूखी कभी सूप वाली।
और मैगी नहीं थी सुबह तो फिर सैंडविच मैंने बना लिया था अभी। दोपहर में ये गए थे तो फिर ले आए थे। हम्म। इसका ना थोड़ा सा नींबू डाल दो, मिर्ची रहती है, थोड़ा जलजीरा रहता है तो जो वो खट्टापन, तीखापन रहता है ना सूप में बहुत अच्छा लगता है मुझे। मुझे मैगी में उतना ज़्यादा इंटरेस्ट नहीं रहता है, बस सूप पीने का मन करता है ये वाला। मैगी हमने खा ली है, टीवी बंद कर दूँ, चालू थी और बैठते हैं थोड़ी देर। नाक में ना कुछ अजीब सा लगने लगा है गरम गरम मैगी खाते खाते ना ऐसा लग रहा है जैसे जुकाम सी हो गई हो। तो अगर सूप वाली मैगी खाते हैं ना तो ऐसे ही होता है, ऐसा फील होता है ना कि जैसे जुकाम होने वाली है। और अभी मैंने बाल खोल लिया क्योंकि मैं जा रही हूँ हेयर ऑयलिंग करने, तो मैंने सोचा उससे पहले मैं अपने वीडियो के एंड कर दूँ, क्योंकि पता नहीं क्यों हेयर ऑयलिंग करने के बाद ना फिर मेरा कैमरा ऑन करने का बिल्कुल मन नहीं करता है और बड़ा ना चिपकू चिपकू सा सर लगने लगता है, तो फिर मैं बिल्कुल भी कंफर्टेबल नहीं रहती हूँ। मुझे नहीं आते, बहुत रेयर ही कभी बालों में तेल लगा करके मैंने कैमरा ऑन करके वीडियो बनाया होगा, क्योंकि हर किसी का अपना कंफर्ट जोन होता है। मैं नहीं कंफर्टेबल रहती हूँ वैसे तेल वाले चिपकू बालों में। जब बाल धुले उले रहते हैं, सूखे ड्राई रहते हैं, तभी अच्छा लगता है। और वैसे भी मेरा रात वाला टाइम होता है, रात के टाइम पे मैं बालों में तेल डालती हूँ, तो रात के टाइम पे ज़्यादातर वीडियो बनाती ही नहीं हूँ। मेरा सुबह से स्टार्ट होता है तो शाम तक ख़त्म ही हो जाता है, तो इस वजह से और भी ज़्यादा आप लोग को कभी तेल वाले बाल नहीं देखने को मिलते हैं, क्योंकि दोपहर में मैं कभी डालती नहीं हूँ, बहुत रेयर ही होता है। तो चलो अभी अब इस वीडियो का भी एंड कर देंगे। और बहुत सारे लोगों के कमेंट्स आ रहे हैं कि आपका अभी कौन सा month चल रहा है, क्योंकि बीच में मैंने काफ़ी लंबा गैप भी ले लिया था यूट्यूब से, तो अभी ना लोगों को फिर कंफ्यूजन हो रहा है कि अभी अब कौन सा month चल रहा होगा। और मेन सबसे बड़ी बात है ना, नए नए लोग डेली आपसे जुड़ते रहते हैं, तो उनको वो प्रीवियस वीडियो नहीं देख पाते हैं, तो बहुत सारी चीज़ें होती हैं ना जो उनकी नॉलेज में नहीं होती है, नहीं पता होता है। जैसे अभी बहुत सारे लोग देख तो रहे हैं कि हाँ मैं प्रेग्नेंट हूँ, बट उनको ये नहीं पता है कि कौन सा मेरा month चल रहा है, क्या कैसे है। तो कमेंट्स आते रहते हैं बहुत सारे कि आप बताइए नहीं आपका कौन सा month चल रहा है, और हर एक कमेंट का उसी में जा जा कर के रिप्लाई करना भी पॉसिबल नहीं हो पा रहा है, क्योंकि आजकल मैं रिप्लाई बहुत कम कर पा रही हूँ। बहुत स्टार्टिंग में तो आधे एक घंटे जो कमेंट्स आते हैं उनके कर देती हूँ, फिर इसके बाद नहीं कर पाती हूँ, क्योंकि बहुत आंखों में भी जोर लगता है और फिर ना सर भारी भारी सा हो जाता है, क्योंकि इतने सारे कमेंट्स का रिप्लाई करना आसान काम नहीं है, तो इस वजह से। और अभी मेरा नाइन month स्टार्ट हो गया है और हो गए हैं कितना, चार पाँच पाँच या छः दिन हो गए हैं, नाइन month स्टार्ट हो गया है मेरा। तो अभी तो अब ऐसा है ना कि हर एक दिन निकल रहा है, बस एक एक दिन एक एक दिन कर करके, और फाइनली अभी वो टाइम भी आ गया है। अभी तो <clears throat> किसी भी दिन कुछ भी हो सकता है, ऐसे वाली सिचुएशन आ गई है, क्योंकि नाइन month स्टार्ट होने के बाद फिर किसी को नहीं पता होता है कि कब क्या हो जाए या क्या इमरजेंसी पड़ जाए। तो चलो बस यही अपडेट था, बहुत सारे लोग पूछ रहे थे तो मैंने सोचा बता दूं। अभी मेरा नाइन month स्टार्ट हो गया है और फाइनली <laughs> अभी वो टाइम आ गया है, तो थोड़ा थोड़ा डर भी लग रहा है। तो हाँ भी अब मैं इस वीडियो का एंड करती हूँ। तो अगर मेरा ये वीडियो पसंद आया हो तो एक लाइक कर देना, न्यू हो सब्सक्राइब कर देना, साथ में बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करना ताकि जब भी मैं कोई नया वीडियो डालूँ तो उसका नोटिफिकेशन आप लोग को तुरंत मिल जाए। और मैं मिलूँगी अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।